कि इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 13 सितंबर 2022 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूं कि मैं विशेश असाधारण और अलोकिक हूं मैं घोशना करता हूं कि मैं विकास के नए सत्रों में चल रहा हूं मैं स्थिर नहीं रहता और नहीं पुरानी चीजों को पकड़के रखता हूं मैं यहाँ जानने के लिए खुला हूं कि इसर के पास मेरे लिए बहतर योजना है अब सर के नए दरवाजे, नए रिष्टे और अनग्रह के नैस्तर यहां और अब एशु के नाम पर है, यह मेरी घोशना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोती मेरा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है इसलिए मैं वचन के अलावा किसी भी चीज को मुझ पर हावी होने की अनमती देने से इनकार करता हूँ मैं अपने शरीर को परमेश्वर के वचन के अधिन रखता हूँ कुछ भी जो मेरे जीवन के लिए परमेश्वर के वचन के अनुरूप नहीं है, मेरे शरीर में अनुमति नहीं है, मैं निरंतर दिव्य स्वास्त में चलता हूँ, इश्वर की महिमा, आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा एश्व के नाम में, मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशित हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानोजाती का कृपा पात्र हूँ, मैं व पर लगाया गया हूं मैं अपने प्रभु के दरबार में तार के पेड़ की तरह फलता फूलता हूं मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलत्पन करता हूं मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूं और बुढ़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूं मैं मसी येशु में हर आध्यात्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूं, मैं एक आत्मा हूं, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्र मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है, मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूँ, मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ, परिपूर्ण बनो मसी के मनोभाव के तरह, और मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से सनरेखित होने की आग्या द देता हूँ, मैं अपने स्नायू और नसों से जीवन बोलता हूँ, मैं अपनी मान स्पेशू और स्नायू बंधन को ताकत बोलता हूँ, मैं अपने दिल से जीवन सत्ती बोलता हूँ, मैं अपने फेफडों और उतकों से सामान ने वेंटिलेशन और परफ्यूशन अनपाद बनाया रखने के लिए बात करता हूं मैं अपनी किड़नी लीवर और अगनाशे को पूर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डिया जोड और कैटिलेज संरेखित मजबूत और दिड़ है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कृष रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बैतरीन मेरी तुचा एक नवजाश शीशू और इश्वर की सुंदर्ता की तरह चिकनी और स्वस्त है मेरे बालों के रोम कस्ग है मैं अपने बालों को अपने जगह में स्तिर रहने की आग्या देता हूं और जहां सब्रिद्धी की आश्रता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूं मेरे दात मसूडे जबडे की हडिया तंत्री का और रक्त की आपूरती सभी स्वस्त मजबूत और परिपूर्ण हैं मेरे सभी हर्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ करने और आत्मसाथ करने में सक्षम हैं और चयापचय अप्षिष्ट उत्पाग नेमित रूप से मुझ सर्जित होते हैं मैं खाने तकनीक मेडिया शिथिलता गप्षप आलस्य अधिक नींद सुस्ती और बाध्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के वैसनों शराब वैसा ही मैं इश्वन ने जो कुछ भी बनाया है वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खाद्य पदार्थो धूल जानवरों आदी अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वन ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजरन तंत्र पर जन्म तक घुरों की रक्षवर पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग पूर्णता में कारे करता है जिसके लिए इश्वन ने इसे कार्य करने के लिए बनाया है औब मेरे श्रीर मे किसी बिर्परकार की खराबी और विकृती को एश्व के नाम पर बना करता हूं आमेन मेरा संपूर्ण मानोश शरी रचना विज्ञान, चया पचय और शरीर क्रिया विज्ञान, मसी येशु में परिपूर्ण है, महिमा, हालेलुया, आमेन पिता इश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पुत्र इस्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ पवित्र आत्मा इस्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ सालोम